Friends, मेरा नाम है दिनेश गौड और आज मैं बात कर रहा हूँ ट्रैवल फोटोग्रफी के बारे में ट्रैवल फोटोग्रफी सबसे पॉपुलर मैं कहूंगा कि विधा है फोटोग्रफी के अंदर और हम सब लोग चाहे जो फोटोग्रफी को प्रफेशनली अडप्ट करते हैं या जो लोग शौक्या फोटोग्रफी कर रहे हैं कभीने कभी ट्रैवल फोटोग्रफी जरूर करते हैं पिछले बहुत सारे सालों के एक्सपीरियंस के बाद मैं कुछ टिप्स आप से शेयर कर रहा हूँ, स्पेशली ट्रैवल और स्ट्रीट फोटाग्रफी के बारे में ट्रैवल फोटाग्रफी में बहुत सारी चीजें शामिल हैं और इन में सबसे पहला है आर्टिटेक्चर, लेंड्सकेप, पोर्ट्रेट, पीपल, स्ट्रीट, आदी-आदी आज हम कैमरा बडी, लेंसेज, मेगा पिकसल, आपरचल और इन सारे टेकिनिकल आसपेक्ट के बारे में बात नहीं करेंगे इसमें कोई शब नहीं कि फोटोग्रफी में बहुत सारे टेक्निकल आस्पेक्ट हैं पर इसके साथ साथ फोटोग्रफी एक आर्ट एक्टिविटी भी है तो हम इसका जो आर्टिस्टिक पहलू है और उसमें क्या-क्या डीटेलिंग हो सकती है या हम चीजों को किस नजरिये स देख सकते हैं हम उन सब बातों के बारे में या उनके बारे में इतने सालों में मेरी जो अंडरस्टेंडिंग रही है जो मैंने सीखा है और जिस तरीके से फिल्ड में उन चीजों को हमने महसूस किया है उन सब बातों के बारे में मैं आज कुछ टिप्स आप से शेयर तो पहला point है सिर्फ landmark को ना देखे composition पर भी ध्यान दे जब हम किसी popular landmark पर होते हैं तो normal picture shoot करने से बचे normal picture से मेरा मतलब है कि उसी landmark पर बहुत सारे लोग 1000 अफिशार जोग दिन भर में आते है और वो लोग भी उसी तरीके से सेंटर में रखके फटा फट पिक्चर शूट कर रहे होते हैं तो वो repetition वो एक जैसे पिक्चर का कोई मजा नहीं है आप अगर वहाँ पर हैं तो आप उसमें angles और composition ढूंडने की कोशिश करें आप थोड़ा इधर उदर जाते हैं बैटके खड़े होके या किसी और point of view से या foreground में कुछ और चीजों को वहाँ पर जो moment हो रही हैं उन चीजों को पकड़ कर और आस पास होने वाली सारी जो activities हैं उनको ध्यान में रखकर एक angle एक नया style चूज़ करने की कोशिश करें rule of third को apply करें किसी दूसरे structure के frame में बांधें या किसी दूसरे prominent element के साथ compose करें और try करें perspective lines के साथ composition बनाने की अपनी compositions में shape, texture, line, shadow या मैं कहूं की light and shade का play इन elements को अपनी composition में लाने की कोशिश करें इन चीजों के लिए थोड़ी practice चाहिए और धीरे धीरे ये सब चीजे आपके दिमाग में tune हो जाती है और दूसरा point है आखों से देखें, दिमाग से नहीं photography में चीजों को अलग नजरिये से देखना सबसे ज्यादा important है वही सब frame, वही सब चीजे, वही सब activity, वही सब light and shade, वही जीवन में जो कुछ हो रहा है सब लोगों को भी नजर आता है पर आप उसको एक composition में एक frame में बानते हैं तो वहाँ आपकी नजर और वो कैसे होना चाहिए ये knowledge सबसे ज्यादा काम करती है और अगर आपके पास वो नजरिया धीरे धीरे develop हो जाता है तो मुझे लगता है कि आप बहुत अच्छी travel street photography कर सकते हैं कोशिश करें उन चीजों को ढूंडने की जो subject को interesting बनाती है या फिर आपका जो model है या subject है उसकी आँखे कहा move कर रही है उसकी body language क्या है या उस किसी particular स्थान पर अगर कोई element हम उसमें जोड सकते हैं जो उस frame को या उस photograph को interesting बनाता है तो वो भी उसमें add करने की कोशिश करें बेडों के जुंड का ये photograph लेंड्सकेप के curvature के साथ movement की वज़े से शांदार है तो हम आगे बढ़ते हैं और हमारा तीसरा point है जहां भी जाएं एक कहानी को ढूंडने की कोशिश करें कोशिश करें अपने photographs के लिए कहानी ढूंडने की या फिर कुछ ऐसे elements यूज करने की या add करने की कि उससे आपकी कहानी बन जाए बनारस के घाट पर जब लड़के गंगा में जंप कर रहे थे तो मेरे photographer मित्र आशू शर्मा ने उन में से एक को अपना गंचा पकड़ा दिया और उसे साथ लेकर कुदने की request की और result आपके सामने है लंबे मूचों वाले इस आदमे के portrait की कहानी बदल जाती है जब foreground में उटा जाता है या फिर तुंगनाथ मंदिर के इस photo में यदि ये बरतन नहीं होते तो ये photo कितना flat लगता आप समझ सकते हैं travel photography करते टाइम आप बहुत सारी ऐसी चीजें भी experience करते हैं जो आपने पहले कभी नहीं की शायद अलग-अलग जगहों पर भूमने की वज़े से अलग-अलग लोगों को मिलने की वज़े से या उस पूरे environment change की वज़े से भी ऐसा होता है कि जो आपने पहले देखा या सुना नहीं है तो उन सब स्थितियों के अंदर हर चीज़ पर नजर रखना बहुत जरूरी है अब मैं बढ़ता हूँ चोथे point की और और यह चोथा point है एक ही subject के बहुत सारे option शूट करें पर अंदा धुन्द भी शूट ना करें ट्रेबल फोटोग्रफी का तो मतलब यह है कि आप जहां जा रही हैं हो सकता है कि दुबारा वहां कभी न जाए या near future में कभी न जाए और आपको same character शायद वहां दुबारा ना मिले या वो मौसम ना मिले या उस तरह का वातावरन ना मिले अगर आप किसी monument को shoot कर रहे हैं तो वैसा sky ना मिले तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए आप हमेशा अपनी compositions में variation और options ट्राइ करें ताकि आप जिस समय आपको वो opportunity मिली है उस opportunity में best options और best pictures आप निकाल भाएं कुम्ब के दोरान shoot किये गए इस photograph में सादू बाबा काफी interesting character है पर पीछे आने वाले wires और lights ने पूरी composition का मज़ा किरकिरा कर दिया है और unfortunately मेरे पास ये एक ही frame है उस समय यदि मैंने 2-3 minute के अंतर पर यदि कुछ और options ट्राइ किये होते तो result definitely अलग होता बनारस के घाट पर इस famous मंदिर का photo जब दिन में shoot किया गया तो वो बिलकुल ordinary था पर उसी जगे पर हमने जब शाम को दुबारा से evening light के साथ उसको try किया तो नजारा बिलकुल बदल गया और result आपके सामने है अब मैं आता हूँ पांचवे point पर और ये पांचवे point है लोगों से कैसे deal करें travel या street photography में सबसे मुश्किल होता है कि हमारे होने वाले subject या model से deal करना और वो भी उस स्थिती में जब आप एक नई जगे पर होते हैं एक अजनबी जगे पर होते हैं और आप उन लोगों को भी नहीं जानते हैं जिनको आप shoot करना चाहते हैं और आपको ये भी नहीं पता है कि जिन लोगों की तरफ या जिस subject की तरफ आप camera move कर रही है या उसकी तरफ point कर रही है वो कैसी react करेगा भारत जैसे देश में जहां इतने सारे festivals, इतने सारे melee इतने सारे celebrations आयोजित होते हैं फोटोग्राफी के लिए धेर सारी opportunities निश्चित तोर पर होती हैं लेकिन वहां भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि सामने वाला कैसी react करेगा जब भी किसी दूसरे state में या किसी दूसरे country में जा रही हैं तो वहां के local कुछ शब्दों को पकड़ ले कुछ शब्दों को याद रखे जो लोगों को greet करने के लिए या उनसे थोड़ा comfortable होने के लिए आप use कर सकते हैं और यकीन मानगी ये चीज़ बहुत ज्यादा काम आती है स्ट्रीट फोटोग्रफी में या ट्रैवल फोटोग्रफी में कोशिश करें कि अपनी नम्रता बनाए रखें polite रहें क्योंकि कहीं भी जगडा करने से या अपने आपको कुछ दबंग किस्म का व्यक्ति दिखाने से कुछ हासिल नहीं होता है अगर लोग एतराज कर रहे हैं तो आप smile करते हुए वहां से हट जाएं मुझे उमीद है दोस्तों कि यह टिप्स चो ट्रैवल फोटोग्रफी पर मैंने आपसे शेयर करी यह आपके अगले ट्रिप पर जरूर कुछ न कुछ काम आएंगी और आप ज्यादा बहतर फोटोग्राफ शूट कर पाएंगे थैंक यू